हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है Vishal classes. My name is Vishal Sharma और आज बच्चों मैं आपको पढ़ाऊंगा इलेक्ट्रिक फ्लक्स। मगर उससे भी पहले बच्चों एक बड़ी इंपॉर्टेंट और एक बड़ी ही छोटी सी चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा बच्चों, वो है एरिया वेक्टर। जी हाँ, एरिया वेक्टर। आप बच्चों सोच में पड़ जाओगे कि सर एरिया वेक्टर कैसे, मतलब हमने अभी तक ये समझा था कि एरिया तो एक स्केलर क्वांटिटी है, है ना, एरिया तो स्केलर क्वांटिटी होती थी, बट एरिया वेक्टर कैसे हो गया? हाँ बच्चों, एरिया वेक्टर हो चुका है, मैं आपको बता दूं, मगर ऐसा नहीं है कि हर बार एरिया वेक्टर होगा या हर बार एरिया स्केलर होगा। बच्चों कुछ केसेस में हमें एरिया के डायरेक्शन की नीड होती है, तो बच्चों जहाँ पे एरिया की डायरेक्शन की नीड हमें होती है वहाँ पे हम एरिया को वेक्टर कंसीडर करते हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे सर एरिया की डायरेक्शन की नीड कहाँ पे पड़ेगी हमें, कौन सी चीज़ है जो एरिया की डायरेक्शन पे डिपेंड करती है? जी हाँ बच्चों, एरिया की डायरेक्शन पे डिपेंड करती है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। क्या डिपेंड करती है? इलेक्ट्रिक फ्लक्स, जो कि बच्चों अभी मैं इसके बाद आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक है। कैसे डिपेंड करती है वो आपको अभी पता चल जाएगा। बट बच्चों अब मैं एरिया वेक्टर को पहले आपको डिफाइन कर दूं कि हाँ चलो ठीक है, मान लीजिए कि हाँ एरिया के केस में हम कई केसेस में हम एरिया की डायरेक्शन की भी नीड पड़ती है। तो अगर डायरेक्शन की नीड पड़ती है तो वही हाँ ठीक है, एरिया को वेक्टर लेना है, वेक्टर लेना है तो यार एरिया का मैग्नीट्यूड क्या होगा, डायरेक्शन क्या होगी? तो बच्चों इस केस में आपको इतना तो पता ही है कि मैग्नीट्यूड तो एरिया का वही होगा जो हमेशा होता है। क्या ये बच्चों मान लीजिए एक बड़ा ही छोटा सा एलिमेंट है, आपको बड़ा दिख रहा होगा यहाँ पे, बट मान लीजिए एक छोटा सा एरिया है डी एस, तो अगर ये सरफेस ऐसा है तो बच्चों अगर मैं एरिया को वेक्टर मान रहा हूँ, डी एस वेक्टर जिसे मैं कह रहा हूँ, तो उसका वेक्टर है तो उसका एक मैग्नीट्यूड होगा जिसे मैं डी एस कह रहा हूँ, जो कुछ सेंटीमीटर स्क्वायर होगा या कुछ मीटर स्क्वायर होगा, जो भी है, बट हाँ स्मॉल है तो सेंटीमीटर मिलीमीटर ही कुछ हम लेंगे। हाँ अब बच्चों इसकी डायरेक्शन हम क्या लेंगे? अगर ऐसा कोई एक सरफेस है तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन बच्चों हमें याद रखनी है, क्या लेनी है इसके परपेंडिकुलर। क्या लेनी है बच्चों हमेशा हमें इसके परपेंडिकुलर। तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन हमेशा इसके क्या होगी, परपेंडिकुलर। तो बच्चों वेक्टर को क्या लिखूंगा, वेक्टर का एक मैग्नीट्यूड जो कि इसका एरिया होगा मीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर में, और साथ में बच्चों डायरेक्शन के लिए N cap, where N cap क्या है बच्चों, N cap is a unit vector, is a unit vector which is perpendicular to the to the surface area. तो बच्चों हर बार क्या एरिया वेक्टर होगा? नहीं, लिख देता हूं बच्चों यहाँ पे। वैसे तो एरिया क्या है, area is a scalar quantity, scalar quantity but in few cases it can be treated as a vector. यानी कि कुछ केसेस में ही हम इसे वेक्टर की तरह ट्रीट करते हैं, और अगर हम वेक्टर की तरह ट्रीट करते हैं तो भाई वेक्टर, एरिया वेक्टर का मैग्नीट्यूड कुछ होगा डी एस, इसका मैग्नीट्यूड जितना ज़्यादा एरिया होगा इसकी लेंथ उतनी ज़्यादा होगी वेक्टर की, और एन कैप डायरेक्शन बताता है। जैसे बच्चों अगर मैं कहीं पे लिखता हूँ फाइव आई कैप, फाइव मतलब मैग्नीट्यूड, आई कैप मतलब direction along X axis, unit vector आपको पता क्या देता है, डायरेक्शन देता है। क्लियर है बच्चों? चलो अब मैं आपको बताता हूँ इसके बाद कि कहाँ पे एरिया वेक्टर की हमें नीड पड़ती है, यानी कि एरिया को उसके डायरेक्शन के साथ हमें कहाँ लेना है। नेक्स्ट टॉपिक आपका इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो बच्चों क्या होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स? तो बच्चों अगर सिंपली मैं आपको बताऊं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स बेसिकली होता है, इलेक्ट्रिक मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर मैं कोई एक सरफेस रखूं, उस सरफेस में से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं, तो सिंपली मैं कह सकता हूं in an electric field the electric flux over an area, किसी एक एरिया में इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो होगा वो क्या रिप्रेजेंट करता है, वो बताता है the total number of electric field lines crossing this area. मतलब आपको जो एरिया दिया गया ना, किसी एरिया में इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई आप सरफेस रखिए, उस सरफेस में से इतनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस निकलेंगी ना बच्चों, उनको ही हम क्या बोलेंगे, उसको ही हम बोलेंगे बच्चों इलेक्ट्रिक फ्लक्स। क्या बोलेंगे बच्चों हम, इलेक्ट्रिक फ्लक्स। जैसे बच्चों इसे समझने की कोशिश करते हैं, जैसे आपको ये कोई एक सरफेस दिख रहा है बच्चों, ये सरफेस कैसा है, जैसे आपको मेरा हाथ दिख रहा है, ये हाथ इस तरीके से बच्चों, मतलब सरफेस ऐसा रखा है, तो फील्ड लाइंस बच्चों उसमें से निकल रही हैं, ठीक है। अब जितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइन इस सरफेस में से निकलेंगी वो क्या रिप्रेजेंट करता है, वो हमें बताता है कि भाई इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है। तो सिंपली अगर आपसे कोई पूछे व्हाट इज इलेक्ट्रिक फ्लक्स, आप सिंपली बोल दोगे कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइन उस सरफेस में से निकल रही हैं, वही क्या बताती है हमें, वही बताती है हमें इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है। मगर बच्चों बात यह है, electric field lines, electric field lines तो इमेजिनरी होती हैं, इन्हें तो आप देख ही नहीं सकते। तो अगर आप इन्हें देख नहीं सकते तो आप कैसे बताओगे कि किसी एक सरफेस में से कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस निकल रही हैं, है ना बच्चों टाइम। तो अब कैसे करोगे? तो भाई इसका हम क्या करें, तो हमने इसका एक तरीका ढूंढ निकाला। क्या तरीका ढूंढ निकाला? बेशक हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को देख नहीं सकते, मगर बच्चों हमें इतना ज़रूर पता उनकी प्रॉपर्टी से कि इलेक्ट्रिक फील्ड जहाँ पे स्ट्रॉन्ग होती है वहाँ पे फील्ड लाइंस डेंस होती हैं, पास पास होती हैं। तो बच्चों आप खुद सोचें, अगर ऐसा कुछ है तो, तो फील्ड लाइंस किस सरफेस में से ज़्यादा, कहाँ पे, अगर आपके पास कोई एक सरफेस है उसको आप बच्चों स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दो, फिर उसी सरफेस को आप रख दो वीक इलेक्ट्रिक फील्ड में। आपको बच्चों दिख रहा होगा यहाँ पे फील्ड लाइंस पास पास हैं, यहाँ पे फील्ड लाइंस दूर हैं। तो यहाँ पे बच्चों है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड, क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड, और ये क्या है बच्चों, ये है वीक इलेक्ट्रिक फील्ड। तो भाई आप बेशक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को देख नहीं सकते, बट आपको इतना ज़रूर पता है जहाँ पे फील्ड लाइंस पास पास होती हैं, क्लोजली स्पेस्ड होती हैं, वहाँ पे फील्ड स्ट्रांग होती है। तो किसी भी एक सरफेस को अगर आप उसमें रख दोगे तो ऑब्वियसली ज़्यादा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस निकलेंगी। तो पहली बात, इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इलेक्ट्रिक फील्ड के। जितनी ज़्यादा फील्ड लाइंस, मतलब जितनी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड होगी तो फ्लक्स उतना ही ज़्यादा होगा। फ्लक्स को मैं phi E, phi stands for flux, E मतलब इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फ्लक्स ऐसे हम कहते हैं। तो पहली चीज़ आपने देखी बच्चों। दूसरी चीज़ बच्चों, अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अब मैंने फील्ड को सेम रखा, अब मैंने दो सरफेस उसमें रखे, एक मैंने छोटा सरफेस रखा और एक मैंने बड़ा सरफेस रखा। अगर मैं आपसे पूछूं बच्चों कौन से सरफेस में ज़्यादा लाइंस निकलेंगी, तो आप बोलोगे सर कैसी बात पूछ रहे हो, ये तो साफ दिख रहा है, जो सरफेस बड़ा है जिसका एरिया ज़्यादा है उसमें से नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स ज़्यादा निकलेंगी, जिसका एरिया कम है उसमें नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स कम निकलेंगी। तो बच्चों दूसरी बात आपको डायरेक्ट पता है कि फील्ड लाइन ज़्यादा मतलब फ्लक्स ज़्यादा, तो फ्लक्स किस में ज़्यादा होगा, जिस सरफेस का एरिया ज़्यादा होगा। तो भाई इलेक्ट्रिक फ्लक्स किस पर डिपेंड करता है, डी एस मतलब सरफेस एरिया कितना है, ठीक है। डी एस बच्चों यहाँ पे मैं छोटे से सरफेस एरिया की बात कर रहा हूँ, बड़े का आपको बताऊंगा क्या होता है, बट किसी एक सरफेस में से इतनी नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स निकल रही हैं वो डिपेंड करता है सरफेस एरिया कितना है। तो बच्चों उस सरफेस एरिया को मैं डी एस के साथ रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तो जितना ज़्यादा ये होगा फ्लक्स उतना ज़्यादा होगा। क्लियर। तीसरी चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बच्चों, तीसरी ये, अगर बच्चों मैं एरिया को ऐसे रखता हूँ फील्ड के, तो फील्ड लाइन ऑब्वियसली उसमें से निकलने की ज़्यादा मैक्सिमम निकलेंगी। बट अगर मैं इसका एरिया की डायरेक्शन ही चेंज कर देता हूँ, मैं अगर एरिया वेक्टर की डायरेक्शन ही चेंज कर देता हूँ, मैंने ऐसे रखा जैसे कि बच्चों आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस सरफेस एरिया को मैंने ऐसे रखा है, तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन तो बच्चों आप सारे जानते हो, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन इसके परपेंडिकुलर, तो मतलब एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में एंगल यहाँ पे 90 डिग्री। यहाँ पे बच्चों एरिया वेक्टर, एरिया अगर ऐसे है तो एरिया वेक्टर इसके परपेंडिकुलर ही है, तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन सेम, एंगल कितना बच्चों जीरो, यहाँ पे एंगल जीरो, यहाँ पे एंगल 90। कहाँ पे फील्ड लाइन ज़्यादा निकल रही है? बोलोगे सर यहाँ पे फील्ड लाइन निकल रही है, यहाँ पे तो कोई फील्ड लाइन निकली नहीं रही, ये वाली सारी फील्ड लाइन तो सरफेस के क्या है बच्चों पैरेलल दिख रही है। तो आप बोलोगे बच्चों यहाँ पे फ्लक्स क्या है, यहाँ पे फ्लक्स मिनिमम है, मिनिमम मतलब कितना है यहाँ पे जीरो, और यहाँ पे फ्लक्स क्या है बच्चों मैक्सिमम है। तो आपने एक चीज़ और देखी कि फ्लक्स एक और चीज़ पे डिपेंड करता है, एंगल पे डिपेंड करता है। किसके एंगल के, एरिया वेक्टर के एंगल पे डिपेंड करता है। तो भाई अगर वो एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का एंगल क्या है उस पर डिपेंड कर रहा है, बट कैसे कर रहा है, जब जीरो है तो मैक्सिमम है, 90 है तो मिनिमम है। ऐसी कौन सी चीज़ है बच्चों आपकी ट्रिग्नोमेट्री में कि जीरो डिग्री पे वो मैक्सिमम होती है और 90 डिग्री पे मिनिमम होती है? आप बोलोगे सर वो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कॉस थीटा है। जी हाँ बच्चों, cos zero is one, cos ninety is zero, आप सारे जानते हो। तो बच्चों कॉस जीरो तो वन, मैक्सिमम कॉस 90 डिग्री क्या होता है, जीरो होता है। तो बच्चों आपको क्योंकि ये पता है तो देयरफॉर मैं यहाँ से ये कंक्लूजन निकाल सकता हूँ कि जो आपका फ्लक्स है वो कॉस थीटा पे डिपेंड करता है इन दोनों से, ठीक है। तो ये आपका आ गया। अब बच्चों जब आपने इतना देखा कि फ्लक्स जो था वो क्या था, ठीक है, कि flux number of field line जो पास कर रहे हैं किस किस पे डिपेंड करता है वो आपने देखा। अब बच्चों अगर मैं आपको बोलूँ कि अब इनका नेट रिजल्ट क्या है, तो आप बोलोगे सर कंबाइन कर दो। क्या करोगे आप? आप बोलोगे सर अब आप बता सकते हो फ्लक्स कैसे निकालना है, कैसे बच्चों? आप बोलोगे सर इनको कंबाइन कर दीजिए। तो बच्चों मैं कंबाइन कर रहा हूँ, combining first second and third, आपको मिलेगा कि जो फ्लक्स है वो directly proportional E D S cos of theta. अब प्रोपोर्शनलिटी साइन बच्चों अगर मैं बात करूं तो प्रोपोर्शनलिटी साइन अब यहाँ पे जब हटता है तो ऑब्वियसली एक कांस्टेंट आएगा बच्चों। अब इस केस में जो कांस्टेंट है वो क्या आता है, वन, याद रखिएगा सीधा वन आता है। तो अगर वन आता है तो ये सीधा क्या आ जाएगा, किसके इक्वल आ जाएगा, E D S cos of theta. तो भाई आपका फ्लक्स ये आया। क्या बच्चों आप इसे ऐसा लिख सकते हो? आप बोलोगे सर हमने पढ़ा हुआ है अगर कोई दो वेक्टर हैं, आप जानते हो बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड भी वेक्टर है, एरिया भी वेक्टर है, और आप जानते हो अगर कोई दो वेक्टर हैं और कॉस थीटा है तो आप बोलोगे सर उसे हम ऐसा लिखते हैं ई डॉट डी एस, ये डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर की आ गई। तो बच्चों ये था आपका फ्लक्स किसी एक सरफेस में किसके बराबर होगा? आप बोलोगे सर ये डॉट प्रोडक्ट के बराबर होगा। किसके डॉट प्रोडक्ट के? It is equal to the equal to the dot product of product of electric field and area vector. Is that clear बच्चों? ओके।
तो बच्चों अब जो आपने देखा कि flux E dot D S यानी कि E D S cos of theta, theta किसके बीच का एंगल था, इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर। तो बच्चों मैं अब यही मतलब ऐसा ही एक केस बना रहा हूँ, एक जनरल केस। तो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल थीटा है, कैसे रखा गया बच्चों इसको मैं बता देता हूँ, ऐसे रखा गया है। तो आपने बच्चों अब सीखा है फ्लक्स कितना होगा इस केस में, अभी आपने देखा आपके सामने है, आपने देखा कि वो E D S cos of theta, यानी कि वो जो फ्लक्स होगा बच्चों याद रखिएगा, अब फ्लक्स क्योंकि मैंने स्मॉल सरफेस में से लिखा है ना, तो बच्चों हर एक में आप डी जरूर लिखिएगा। तो बच्चों जो स्मॉल एलिमेंट छोटे से सरफेस में से जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, ई डॉट डी एस, जो कि आपने देखा बच्चों। अगर बच्चों ऐसा ना होता तो अगर क्या होता, in case of non uniform electric field, non uniform electric field, अगर बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्म है और सरफेस क्या है, क्लोज्ड है, जैसे कि बच्चों आपको ऐसा दिख रहा है, ऐसा समझ लीजिए बच्चों, ऐसा कोई एक सरफेस है, फील्ड लाइंस बच्चों इसमें से निकल रही थी, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे तो इसका कोई मतलब नहीं है तो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। ऐसी बच्चों फील्ड लाइंस निकल रही हैं किसी एक क्लोज्ड सरफेस में से और नॉन यूनिफॉर्म है, मतलब यानी कि एरिया पे हर एक जगह पे सेम वैल्यू उसकी नहीं होगी, अलग-अलग होगी। जैसे बच्चों अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे फील्ड हो सकता है स्ट्रांग हो, यहाँ पे फील्ड वीक हो, तो कैसे भी हो सकता है। और बच्चों एक क्लोज्ड सरफेस है, क्या है बच्चों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, क्लोज्ड सरफेस, क्लोज्ड सरफेस जैसे एक फुटबॉल है बच्चों, बंद होता है, स्फीयर एक बंद होता है हर एक जगह से, क्यूब है, वैसे कोई एक जनरल बॉडी मैंने ले ली, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे अगर मैं एक छोटा सा एरिया, अब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि फ्लक्स निकालना है, तो फ्लक्स तो आपको पता है एक छोटा सा सरफेस है तो उसमें flux E dot D S है, बट यहाँ पे तो एक बहुत बड़ी बॉडी है, तो आपको एक छोटे छोटे सरफेस लेने पड़ेंगे बच्चों। यहाँ पे, यहाँ पे भी आप लीजिए, ठीक है। यहाँ पे बच्चों मैंने कुछ यहाँ पे छोटे सरफेस ले लिए हैं। अब बच्चों यहाँ पे एरिया वेक्टर की डायरेक्शन इसके क्या होती है, परपेंडिकुलर, ये डायरेक्शन आ गई बच्चों एरिया वेक्टर की। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन तो बच्चों आपको दिख ही रही है, ये बच्चों कुछ ऐसा है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन बच्चों ये, एरिया वेक्टर की direction perpendicular to the surface, electric field की डायरेक्शन ये, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन बच्चों ये है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये। यहाँ पे अगर हम बात करें एरिया वेक्टर की डायरेक्शन बच्चों एन कैप या डी एस वेक्टर आप लिख सकते हो, और इसकी डायरेक्शन क्या है बच्चों, इलेक्ट्रिक फील्ड की ये। तो बच्चों यहाँ पे अगर आप देखो, यहाँ पे, यहाँ पे एंगल एक्यूट आ रहे हैं, और यहाँ पे अगर आप ध्यान दो बच्चों, यहाँ पे क्या एंगल, नो नो नो, ये एंगल नहीं होता, यहाँ पे जा रही है इलेक्ट्रिक फील्ड, ये एंगल बच्चों आपको क्या नज़र आ रहे हैं, ये सारे एंगल आपको ऑब्ट्यूज नज़र आ रहे होंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन, ये सारे एंगल आपको ऑब्ट्यूज नज़र आ रहे हैं। तो बच्चों अगर ऐसा कुछ आता है तो अगर आपको बोला जाए कि आप पूरा बताओ, तो बच्चों आपको क्या करना है, सिंपली ये है कि सब में से आपको फ्लक्स निकाल के क्या करना है, ऐड करना है। तो अब इस केस में जो टोटल फ्लक्स होगा वो समेशन होगा। क्या होगा बच्चों, समेशन होगा किसका, ई डॉट डी एस। ये जितने भी एलिमेंट हैं इन सब में E dot D S, E dot D S, E dot D S. क्योंकि बच्चों देखो ये चीज़ यूनिफॉर्म ही नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म ही नहीं है, तो हम ऐसा मान लेते हैं कि अगर अब यहाँ पे कुछ हो रहा है, यहाँ पे कुछ हो रहा है, यहाँ पे कुछ हो रहा है, तो मैं इतना छोटा सा सरफेस ले लूँगा जिसमें मैं ये मानूंगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, यूनिफॉर्म है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू चेंज नहीं कर रही। तो बच्चों इतने छोटे से सरफेस में मुझे लेना पड़ा ताकि इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं यूनिफॉर्म मान के फिर बता सकूँ कि अब फ्लक्स क्या होगा। तो बच्चों ये मैंने बताया। तो टोटल में आपको क्या करना है, समेशन करना है, ठीक है। मगर बच्चों यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि अगर आपको सही आंसर चाहिए उसके लिए एरिया बड़ा छोटा होना चाहिए, क्योंकि एरिया बड़ा हो गया तो उस एरिया में इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर सकती है, है ना, वेरी कर सकती है। तो आपको एरिया बड़ा छोटा लेना पड़ेगा। तो बच्चों अगर आपको एरिया बड़ा छोटा लेना पड़ेगा, यानी कि आप ऐसा लिख सकते हो सर कि यहाँ पे जो डी एस होगा वो क्या होना चाहिए, तो बच्चों मैं लिख रहा हूँ for better result, for better result, for better result D S है, यानी कि जो एरिया एलिमेंट का जो साइज़ है वो बड़ा छोटा होगा, जितना छोटा होगा उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड उतनी ही सेम रहेगी, उस पूरे में वेरी नहीं करेगी, तो उसमें फ्लक्स उतना ही सही आएगा। तो अगर ये बड़ा छोटा है तो बच्चों क्या होगा, ये zero, therefore the number of elements क्या हो जाएंगे, इनफाइनाइट हो जाएंगे। Number of elements becomes infinite. बच्चों एलिमेंट्स का नंबर इनफाइनाइट हो जाएगा। जब इनफाइनाइट हो जाता है बच्चों, मतलब अब एलिमेंट गिन नहीं सकते हम, चार पाँच, जैसे पाँच छः सात कुछ नहीं हम गिन नहीं सकते। तो जहाँ पे हम गिन नहीं सकते वहाँ पे समेशन नहीं होती। समेशन कहाँ पे होती है, जहाँ पे आप किसी एक चीज़ को गिन सकते हो, है ना, उनको सम करना, बट ये तो नहीं होगी। तो बच्चों इस केस में क्या होता है, the summation sign, the summation sign is replaced by replaced by the sign of integration of integration. बच्चों वो इंटीग्रेशन साइन से रिप्लेस हो जाएगा। देयरफॉर अब जो आपका टोटल फ्लक्स होगा वो क्या होगा, पूरे इसमें इंटीग्रेशन कर दीजिए ई डॉट डी एस की। और बच्चों ओवर द क्लोज सरफेस है तो यहाँ पे एक रिंग सी मैं बनाऊंगा। ये रिंग क्या रिप्रेजेंट करती है कि इंटीग्रेशन की गई है ओवर द क्लोज सरफेस। तो बच्चों ये आपने सीखा कि फ्लक्स हम कैसे निकालेंगे। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में एक छोटे से एरिया में इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा वो आपने सीखा। और अगर नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, क्लोज्ड सरफेस है, तो आप क्या करोगे, सभी की छोटे छोटे एलिमेंट लेके आप निकालोगे फ्लक्स, उनका आप सम कर दोगे। बट बेटर रिजल्ट के लिए इन एलिमेंट्स का साइज़ बड़ा छोटा होना चाहिए, क्योंकि अगर साइज़ बड़ा हुआ, बड़ा साइज़ हुआ तो फील्ड यहाँ पे कुछ और, यहाँ पे कुछ और, यहाँ पे कुछ और, वो तो वेरी कर जाएगी, तो आप फिर निकाल नहीं पाओगे। तो फिर आपको उसका साइज़ बड़ा स्मॉल लेना पड़ेगा। स्मॉल साइज़ लोगे तो बच्चों नंबर इनफाइनाइट हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा तो समेशन साइन किससे रिप्लेस हो जाएगा, साइन ऑफ इंटीग्रेशन से। तो बच्चों ये आपका क्या आ गया, इलेक्ट्रिक फ्लक्स आ गया। तो आई होप बच्चों आपको इलेक्ट्रिक फ्लक्स समझ आ गया होगा। अच्छा, कुछ बातें बच्चों आपको इसके बारे में और बताना चाहूँगा। लाइक मैं आपको बताना चाहूँगा कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स का यूनिट क्या है और इलेक्ट्रिक फ्लक्स की नेचर क्या है और, और बच्चों इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या है। तो बच्चों मुझे आप सबसे पहले इसका यूनिट बताएं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का यूनिट क्या होगा मुझे बताएं। आप बोलोगे सर इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया, इलेक्ट्रिक फील्ड के यूनिट क्या होते हैं, न्यूटन कूलम इनवर्स, और एरिया का मीटर स्क्वायर। तो बच्चों इसके यूनिट आ गए। अच्छा जी, इसकी नेचर क्या है, तो बच्चों बिना किसी शक के, क्योंकि ये डॉट प्रोडक्ट है इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया की, डॉट प्रोडक्ट को हम स्केलर प्रोडक्ट कहते हैं। तो मैं बोलूँगा बच्चों इसकी नेचर क्या है, it is a scalar quantity. बच्चों पहली बात तो ये स्केलर क्वांटिटी है। दूसरी बात, क्योंकि, अ, मतलब डॉट प्रोडक्ट से मैंने बता दिया, दूसरा आप कहाँ से पता लगा सकते हो स्केलर है, क्योंकि बच्चों इसकी डेफिनेशन ये है। ये क्या है, नंबर ऑफ फील्ड लाइन, एक नंबर है कितनी फील्ड लाइंस पास कर रही हैं, जितनी करेंगी मतलब उतना ज़्यादा क्या है, उतना ज़्यादा फ्लक्स है। तो बच्चों नंबर ऑब्वियसली क्या होगा, स्केलर ही होगा और कुछ होगा ही नहीं। डायमेंशनल फार्मूला बच्चों मैं आप तक छोड़ता हूँ, ये मुझे आप बताओगे कितना है, ठीक है। उसके बाद बच्चों अब कुछ चीज़ें इसके बारे में बताऊँ। यहाँ पे बच्चों एक बात खास तौर पे ध्यान देना, क्योंकि मैंने आपको कहा है कि E D S cos of theta है फ्लक्स एक छोटे से एलिमेंट में। यहाँ पे बच्चों एंगल आप देखो, ऑब्ट्यूज ऑब्ट्यूज ऑब्ट्यूज, जब इनकमिंग फ्लक्स आता है, याद रखिएगा, नोट करके लिख लीजिए बच्चों यहाँ पे, for incoming flux, incoming flux theta obtuse होगा बच्चों, देयरफॉर कॉस थीटा, अगर थीटा ऑब्ट्यूज है, एंगल 90 से बड़ा है, तो बच्चों उसके लिए कॉस की वैल्यूज क्या होगी, नेगेटिव। कॉस थीटा हमेशा नेगेटिव होगा। देयरफॉर बच्चों जब कॉस थीटा नेगेटिव आ जाएगा तो फ्लक्स भी आपका क्या आएगा, फ्लक्स इज नेगेटिव। तो बच्चों इनकमिंग फ्लक्स हमेशा क्या होगा, नेगेटिव होगा। अब बच्चों आउटगोइंग फ्लक्स देखना, इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल एक्यूट है बच्चों, एक्यूट है तो बच्चों मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ फॉर आउटगोइंग फ्लक्स आप बच्चों कह सकते हो theta is acute. Theta acute होने की वजह से कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी बच्चों, पॉजिटिव होगी, और अगर कॉस थीटा पॉजिटिव तो बच्चों फ्लक्स आपका पॉजिटिव। तो बच्चों फ्लक्स कब पॉजिटिव कब नेगेटिव आपने ये भी देख लिया। I hope बच्चों आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है बच्चों आप मैसेज करके बता सकते हो।